किसान भाइयों, सादर नमस्कार। स्वागत है आपका एक बार पुनः आपके अपने चैनल एग्री शरद में। किसान भाइयों, पिछली वीडियो में हमने चर्चा किया था गन्ना बुआई से पूर्व खरपतवार नियंत्रण। आज हम चर्चा करेंगे गन्ना बोने के तुरंत बाद खरपतवार नियंत्रण। किसान भाइयों, हमने पिछली वीडियो में भी कहा था, आप अपने खेत को खरपतवार से साफ़ सुथरा रखेंगे तभी अधिक से अधिक उत्पादन आप ले सकेंगे। तो किसान भाइयों, आपने गन्ना की बुआई कर दी है और उसके एक से लेके दो दिन के अंदर ही आपको खरपतवार नाशी का स्प्रे कर देना है। यानी कि खरपतवार उगने से पहले ही आपको उसका नियंत्रण करना है। खरपतवार उगने से पहले नियंत्रण करने के लिए खरपतवार नाशी एट्राजिन आती है पचास प्रतिशत। ये आपको लेना है एक किलो प्रति एकड़। ढाई सौ से लेके तीन सौ लीटर पानी में घोल बना लें और घोल बनाने के बाद में आप पूरे खेत में अच्छी तरह से ऊपरी परत को भिगो दें। कहने का मतलब जो खेत का ऊपरी हिस्सा है उस पर आप एक लेयर बना दें। और ध्यान रहे, यदि आप खरपतवार उगने से पूर्व खरपतवार नियंत्रण कर रहे हैं तो एट्राजिन का स्प्रे यदि कर रहे हैं तो आप स्प्रे करते हुए पीछे पीछे के पैर चलें। कहने का मतलब यदि आप आगे को चलते जाएंगे, स्प्रे करते जाएंगे और आगे चलते जाएंगे तो जो लेयर बना रहा है वो लेयर आपके पैर से जो है टूटता जाएगा। एट्राजिन तभी अच्छे से काम करेगा जब आप अच्छी तरह से ऊपरी परत पे लेयर बना दें, एक दवा का ही एक परत बना दें। वो क्या करता क्या है कि खरपतवार को उगने नहीं देता है, बाहर निकलने ही नहीं देता है, वहीं पे मार देता है। एक तो एट्राजिन हुई, दूसरी दवा है पेंडामेथिलिन तीस प्रतिशत। इसका भी उपयोग आप कर सकते हैं एक लीटर प्रति एकड़ की दर से। इसे भी आप ढाई सौ से लेकर तीन सौ लीटर पानी में घोल बनाकर, जिस तरह आप एट्राजिन उपयोग करते हैं, स्प्रे करते हैं, उसी तरह इस इसे भी स्प्रे करना है। एट्राजिन मेरे हिसाब से, या कह लें कि मेरे अनुभव के हिसाब से एट्राजिन सबसे ज़्यादा कारगर माना गया है। तो किसान भाइयों, आप खरपतवार का नियंत्रण उस समय कर दें कि खरपतवार निकलने ही ना पाए। अगर निकलेगा नहीं तो आपके जो गन्ने के लिए आपने पोषक तत्व दिया है अपने खेत में, वो पोषक तत्व वो ले ही नहीं पाएगा। पूरा का पूरा पोषक तत्व आपके गन्ने को मिलेगा। गन्ने को मिलेगा तो जायज़ सी बात है, आपको अधिक से अधिक उत्पादन मिलेगा। किसान भाइयों, अगले भाग में हम चर्चा करेंगे खरपतवार उगने के बाद में नियंत्रण। तब तक के लिए किसान भाइयों, जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।